Hello friends, welcome once again to Nifty and Bank Nifty analysis from tradingfab.in। सबसे पहले कल के एनालिसिस का क्विकली रिव्यू करते हैं, फिर कल के लिए यानी 4 मई के लिए क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हो सकते हैं उसको आइडेंटिफाई करेंगे। प्रीवियस वीडियो अगर आपको देखना है तो ऊपर या आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। तो जैसे कि हमारे प्लान के अकॉर्डिंग breakout लेवल बन रहा था 14,693 और ब्रेकडाउन लेवल बन रहा था 14,583। तो आज जैसे ही मंडे ओपन हुआ मार्केट, एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली। शुरू में तो यहाँ पर ट्रेड नहीं बनता और जैसे ही यहाँ से रिकवरी देखने को मिली, ऊपर की तरफ बाउंस बैक किया, तो एग्जैक्ट जो हमारे लेवल्स थे breakout level, first target, second target, इन लेवल के आसपास ये सपोर्ट रेजिस्टेंस फाइंड आउट कर रहा था। तो एग्जैक्ट इसने जब ये बाउंस बैक दिखाया तो ब्रेकडाउन लेवल को ये ब्रेक नहीं कर पाया। एग्जैक्ट इसी के पास इसने रेजिस्टेंस फेस किया और यहाँ से फिर से टुवर्ड साउथ की तरफ आते हुए एग्जैक्ट जो सेकेंड टारगेट था इसी के पास ये काफ़ी देर सपोर्ट ढूंढ रहा था। यहाँ से फिर जैसे बाउंस बैक हुआ, ब्रेकडाउन लेवल को रेजिस्टेंस फेस किया, फिर से टुवर्ड साउथ की तरफ आया और फर्स्ट टारगेट सेकेंड टारगेट दोनों भी अचीव किए। तो यहाँ पर काफ़ी एक्यूरेट लेवल साबित हुए। तो प्लान के अकॉर्डिंग अगर ट्रेड करते तो अराउंड 20 पॉइंट्स का ट्रेड करने का मौका था। 10 लॉट के हिसाब से अगर ट्रेड करते तो अराउंड 15,000 का यहाँ पर प्रॉफिट बन सकता था। अभी ये था लास्ट एनालिसिस का एक क्विकली रिव्यू। अभी कल के लिए क्या intraday levels हो सकते हैं उसको आइडेंटिफाई करते हैं। तो सबसे पहले एक बार डेली चार्ट को देख लेते हैं। डेली चार्ट में ये जो 900 पॉइंट का अपसाइड मूव आया था, बाउंस बैक आया था ज़बरदस्त, अभी इसका रिट्रेसमेंट यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, थोड़ा सा बाजार में भी प्रेशर देखने को मिल रहा है। कोरोना के वजह से पूरे देश में लगभग कई सारे स्टेट्स में लॉकडाउन अनाउंस कर दिया है। तो अभी ये जो अपसाइड मूव आया था इसका 61.8% का लेवल अचीव हो चुका है आज। लास्ट फ्राइडे हमने देखा 50% के यहाँ पर इसने सपोर्ट टेस्ट किया, अभी 61.8% के पास इसने सपोर्ट टेस्ट करके यहाँ से बाउंस बैक दिखाया। और एक पॉजिटिव पॉइंट देखे तो ये फिर से एक बार 20 और 50 EMA के ऊपर आके जस्ट क्लोज हुआ है। तो ये एक पॉजिटिव साइन है। अभी तक इसने इस 20 EMA को ब्रेक नहीं किया। वीकली चार्ट में भी जब तक ये 20 EMA के ऊपर है, ये जो पिंक लाइन है इसके ऊपर है, तब तक मार्केट में बुलिश सेंटिमेंट्स है, ये ऐसा हम मान के चल सकते हैं। तो अभी चलते हैं 60 मिनट के चार्ट में। कल के लिए देखते हैं क्या intraday levels हो सकते हैं। breakout लेवल तो हमारा सेम होगा। देखिए आज भी इसने इस breakout लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया, यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया है, बहुत ज़बरदस्त स्विंग हाई यहाँ पर बना है पास्ट में। तो 14,693 कल के लिए भी हमारा breakout लेवल होगा और इसको अगर ब्रेक करें तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाय पोजीशन बना सकते हैं। और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 14,717, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। और सेकंड टारगेट होगा अराउंड 14,740, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। और अगर टुवर्ड साउथ की तरफ आता है तो कम्प्लीटली ये जो देख रहे हैं आप अभी ये मूविंग एवरेजेस के बीच में ट्रैप हो चुका है 60 मिनट के चार्ट में, आर्ली चार्ट में। तो इसको कंफर्टेबली ब्रेक होने दीजिए, यानी अराउंड ये जो लेवल है आप देख सकते हैं, जब अपसाइड मूव आया था एक छोटा सा पॉज लेके यहाँ से इसने बाउंस बैक दिखाया था, और आज भी जब ऊपर जाते वक्त सेकंड टारगेट के पास ही जो हमारा आज का ब्रेकडाउन लेवल था उसी के पास काफ़ी देर ये पेनेट्रेट कर रहा था, हर्डल फेस कर रहा था। दो बार इस लेवल को इसने रेजिस्टेंस फेस किया। तो अभी 14,592 ये हमारा ब्रेकडाउन लेवल होगा, इसको ब्रेक करे तो ही इंट्राडे के लिए हम शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं, और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 14,571, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, और सेकंड टारगेट होगा अराउंड 14,545, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। चलते हैं अभी banknifty के लिए, देखते हैं क्या intraday levels हो सकते हैं। banknifty में अभी 60 मिनट का चार्ट देखें तो ऊपर काफ़ी सारे हर्डल्स है मूविंग एवरेजेस के, 20, 50, 100, ये short term, mid term, long term moving averages है। तो कम्प्लीटली इनको ब्रेक होने दीजिए ऊपर की तरफ। जब ये ऊपर की तरफ इन सबको ब्रेक करेगा तभी इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाय पोजीशन बना सकते हैं, यानी अराउंड 32,813 इसको अगर ब्रेक करे ऊपर की तरफ तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर बाय पोजीशन बना सकते हैं, और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा अराउंड 32,907, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, और सेकंड टारगेट होगा अराउंड 33,018, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। और अगर टुवर्ड साउथ की तरफ आता है तो आज का जो लोएस्ट क्लोजिंग लेवल है यानी 32,119, इस लेवल को अगर ब्रेक करे, ब्रेकडाउन लेवल होगा, तो ये इंट्राडे के लिए शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं, और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा अराउंड 32,007, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, और सेकंड टारगेट होगा अराउंड 31,888, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। तो ये है nifty banknifty के intraday levels कल के लिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। So thank you very much and happy trading.